हेलो बच्चों, तो आज की क्लास में हम लोग parabola के जो टेंजेंट के प्रॉपर्टीज़ पढ़े थे, properties of tangents on the parabola, वो लास्ट क्लास में हम लोग समझे थे। आज की क्लास में उस प्रॉपर्टीज़ को हम लोग वर्ड्स में लिख लेंगे, फिर हम लोग इस पे इस प्रॉपर्टीज़ पे बेस्ड क्वेश्चन करने वाले हैं आज की क्लास में, ठीक है। तो देखिए पहला प्रॉपर्टी क्या कहता था कि फोकल कॉर्ड के एंड पे अगर मैं दो टेंजेंट बनाऊं तो वो दोनों टेंजेंट एक दूसरे को डायरेक्ट्रिक्स पे टच करता था, समझाए थे। और जहाँ पे टच करता है मतलब एक दूसरे को डायरेक्ट्रिक्स पे कट करता है, और जिस पॉइंट पे डायरेक्ट्रिक्स के जिस पॉइंट पे कट करता है वहाँ पे उन दोनों टेंजेंट के बीच का एंगल 90 डिग्री बनता है, है ना, यही पढ़े थे। तो यही यहाँ पे लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ है कि the tangents at the extremities of a focal chord intersect at right angle on the directrix, है ना। क्या लिखे हैं कि अगर मैं टेंजेंट फोकल कॉर्ड के एक्सट्रीमिटीज़ पे दो टेंजेंट बनाऊं तो वो दोनों टेंजेंट आगे चलकर एक दूसरे को डायरेक्ट्रिक्स पे इंटरसेक्ट करेगा और जो उनके बीच का एंगल होगा वो 90 डिग्री होगा। आ रही है बात समझ में? तो इसको लिख लीजिए और इसी प्रॉपर्टीज़ को ना और करके किसी और फॉर्मेट में मैं लिख के दे देता हूँ कि the locus of point of intersection of perpendicular tangents on the focal chord and extremities of focal. पहले इसको लिख लो, फिर मैं वो जो बोल रहा हूँ वो फिर लिख दूंगा यहाँ पे। इसको पहले लिख लीजिए। देखो उसको मैं और करके ना इसको भी लिख दिया हूँ कि इस क्वेश्चन में ना इस लोकस के भी वर्ड में दे सकता है क्वेश्चन, लोकस भी लिखा रहता है कभी-कभी। तो the locus, देखो ये दोनों फो टेंजेंट जब हम फोकल कॉर्ड के एक्सट्रीमिटी पे बनाएंगे तो दोनों टेंजेंट एक दूसरे को डायरेक्ट्रिक्स पे कट करेगा। तो ये जो पॉइंट है पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन डायरेक्ट्रिक्स पे लाई करता है। तो इस पॉइंट का, ये जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है, इस पॉइंट का जो लोकस होगा वो डायरेक्ट्रिक्स होगा। मतलब देखो कोई भी पॉइंट जिस कर्व पे लाई करता है ना उस पॉइंट का वो पर्टिकुलर कर्व लोकस होता है। जैसे मान लो मैं यूं करके कोई कर्व है मान लो, और यहाँ पे कोई पॉइंट P है और मैं पूछूंगा कि इस पॉइंट P का लोकस क्या होगा, तो ये पाथ इसका लोकस होगा, ये जो कर्व है इस पॉइंट का लोकस कहलाएगा। तो इनका पॉइंट, ये दो परपेंडिकुलर टेंजेंट्स एक दूसरे को डायरेक्ट्रिक्स पे टच करता है, कट करता है, तो इनका इस पॉइंट का जो लोकस होगा वो डायरेक्ट्रिक्स होगा। जैसे बताएं सर्कल में जो परपेंडिकुलर टेंजेंट्स होते हैं उनके लोकस को क्या बोलते हैं, डायरेक्टर सर्कल बोलते हैं। यहाँ पे परपेंडिकुलर टेंजेंट्स के पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन के लोकस को डायरेक्टर सर्कल ना बोल के यहाँ पे क्या बोलेंगे, डायरेक्ट्रिक्स बोलेंगे, <clears throat> ठीक है। तो the locus of point of intersection of tangents at the extremities of a focal chord, जैसे ही मैं फोकल कॉर्ड के एक्सट्रीमिटीज पे टेंजेंट बनाऊंगा वो दोनों टेंजेंट 100% एक दूसरे को राइट एंगल पे कट करेगा।
ठीक है ना। Focal chord is directrix, locus क्या कहलाता है, डायरेक्ट्रिक्स कहला-, कहलाता है। And the angle between the tangents at point of intersection, ये पी ओ आई का मतलब है point of intersection, at point of intersection is 90 degree. Okay, तो पहला प्रॉपर्टी समझ भी लिए थे, लिख भी लिए। चलो अब दूसरा प्रॉपर्टी लिखेंगे, लिख लीजिए पहले से। नाउ सेकेंड प्रॉपर्टीज देखते हैं। सेकेंड प्रॉपर्टीज क्या कहता था, अगर किसी भी parabola पे हम टेंजेंट बनाएंगे तो वो टेंजेंट कहीं ना कहीं जाके आगे चल के डायरेक्ट्रिक्स पे कट करेगा। तो जो parabola पे टेंजेंट का पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट है और आगे चलकर डायरेक्ट्रिक्स पे जहाँ पे कट करेगा, तो वो जो बीच का पोर्शन होता है ना, वो दोनों पोर्शन फोकल कॉर्ड पे 90 डिग्री एंगल बनाता है। यही हम लोग पढ़े थे, ठीक है। तो the length देखो, मतलब ये टेंजेंट मैं किसी भी पॉइंट पे बना दिया, एक पॉइंट पी है, यहाँ पे एक टेंजेंट बनाया, टी टेंजेंट लिखा हुआ, ये टेंजेंट लाइन हो गया, ठीक है। इस ये टेंजेंट लाइन आगे चलकर देखो इस डायरेक्ट्रिक्स को कहाँ पे कट कर रहा है, क्यू पे कट कर रहा है। तो ये जो पी क्यू लाइन है, पी से एक रे चला और क्यू से एक रे चला, जब फोकस पे आके मिलता है ये, तो ये राइट एंगल पे मिलता है, मतलब 90 डिग्री पे मिलता है। ये कितना डिग्री है, ये 90 डिग्री पे मिलता है। यही प्रॉपर्टी है, ये लिखा हुआ, the length of tangent between the, between the point of contact, the length of tangent, tangent का वो लेंथ जो between the point of contact and the point where it meets the directrix, और आगे चलकर ये टेंजेंट जहां पे डायरेक्ट्रिक्स को मीट करेगा, ये बीच वाला लेंथ फोकस पे 90 डिग्री एंगल बनाता है। सेकेंड प्रॉपर्टी यही समझे थे, लिख लीजिए आप लोग, फिर थर्ड प्रॉपर्टी समझेंगे। अब देखो ये तीसरा प्रॉपर्टी क्या कहता है, क्या समझे थे, टेंजेंट एंगल को भी एक एंगल को बाइसेक्ट करता है, कौन से एंगल को बाइसेक्ट करता है वो यहाँ पे लिखा हुआ है और लास्ट क्लास में मैं वो समझा भी दिया हूँ। तो देखिए क्या लिखा हुआ है, the tangent at any point P. देखो एक parabola लिया, मैं ये parabola क्या ले लिया, y square equal to four a x, एक parabola ले लिया मैं। इस parabola के किसी पॉइंट पी पे हम एक टेंजेंट बनाएंगे, ठीक है, एक टेंजेंट बनाएं और इस टेंजेंट से निकल, इस पॉइंट पी से निकलने वाला फोकल कॉर्ड ये है, ठीक है, और इसी पॉइंट पी से निकलने वाला एक लाइन है पी एम, जो डायरेक्ट्रिक्स पे क्या है, परपेंडिकुलर है, ठीक है ना। तो देखो ध्यान से देखना, ये जो पी एम लेंथ है, पी एम और ये जो पी एफ फोकल कॉर्ड है, इनके बीच मान लो ये जो एंगल बन रहा है ना, ये एंगल टू थीटा बन रहा है, ठीक है, ये एंगल टू थीटा बन रहा है। तो ये जो टेंजेंट है ना, इस टू थीटा को ना, ये, ये टोटल एंगल को ना बाइसेक्ट करता है, मतलब आधा ऊपर आधा नीचे, थीटा ऊपर थीटा नीचे, अगर टोटल एंगल टू थीटा है तो वही ये लिखा हुआ है, the tangent at any point P The tangent at any point P, क्या लिखा हुआ है, the tangent at any point P of a parabola, किसी भी parabola के किसी पॉइंट पी पे हम जो टेंजेंट बनाते हैं वो बाइसेक्ट करता है angle between the focal chord through P, मतलब पी से जाने में, देखो फोकल कॉर्ड बहुत सारा हो सकता है ना, ये भी फोकल कॉर्ड बना दूंगा मैं, ऐसे बना दूंगा तो, तो पी से जाने वाला focal chord, focal chord through P and perpendicular from P on to the directrix, and perpendicular from P to the directrix पे जो परपेंडिकुलर डलेगा, मतलब पी से जाने वाला फोकल कॉर्ड और पी से जाने वाला परपेंडिकुलर ऑन द डायरेक्ट्रिक्स के बीच जो एंगल बन रहा है, देखो ये जो एंगल बन रहा है ये टेंजेंट के द्वारा बाइसेक्ट हो रहा है, है ना। ये पी अगर होता, ये फोकल कॉर्ड होता तो ये जो टेंजेंट हो जाता, तो यहाँ पे ये टेंजेंट इसको क्या कर रहा है, बाइसेक्ट कर रहा है। तो ये अपना थर्ड प्रॉपर्टी था, ठीक है। दो प्रॉपर्टी और मैं समझाया था वो भी लिखवाऊंगा, और सिक्स्थ प्रॉपर्टी जो मैं बोला था नेक्स्ट क्लास में समझाऊंगा वो अब यहाँ पे समझाऊंगा, ठीक है। तो पहले ये तीन लिख लीजिए, तीसरा लिख लीजिए, फिर चौथा देखते हैं। देखो फोर्थ प्रॉपर्टी क्या कहता है, द लो, मतलब देखो समझ लेते हैं, एक बार समझा चुका हूँ फिर पहले भी, फिर समझ लेते हैं। क्या कहता है फोर्थ प्रॉपर्टी कि अगर मैं फोकस से किसी टेंजेंट पे परपेंडिकुलर डालूं, क्या कहता है, अगर मैं फोकस से कि टेन parabola के किसी टेंजेंट पे अगर मैं परपेंडिकुलर डालूं, parabola पे कहीं पे भी एक टेंजेंट बना दो, ठीक है, और अगर फोकस से उस टेंजेंट पे परपेंडिकुलर डालो तो वो जो फुट होगा, फुट ऑफ परपेंडिकुलर होगा, वो टेन टीवी ही होगा, टेंजेंट एट वर्टेक्स पे ही लाई करेगा। तो ये जो फुट ऑफ परपेंडिकुलर है ये टेंजेंट एट वर्टेक्स पे लाई कर रहा है। और मैं समझाया हूँ कि जो भी कोई भी पॉइंट अगर किसी पर्टिकुलर कर्व पे लाई करता है तो उस पर्टिकुलर पॉइंट का जो लोकस होता है वो कर्व होता है जिस पे वो लाई करता है। तो यहाँ पे इस फुट का, जैसे मान लो इस फुट को मान लो लेट से ए हो गया, इसको अगर मैं ए मान लूँ और ये पॉइंट पी है, इस पी पे टेंजेंट डालें, ठीक है, और फोकस से इस टेंजेंट पे मैं परपेंडिकुलर डाला तो ए पे टेंजेंट पे परपेंडिकुलर हुआ तो ए ना टेंजेंट एट वर्टेक्स पे ही लाई करेगा। वही लिखा हुआ है locus of foot of perpendicular, क्या कह रहा है, locus of foot of perpendicular from focus upon any tangent is tangent at vertex. Locus of foot of perpendicular, किसका फुट ऑफ परपेंडिकुलर, फोकस का, किस पे, टेंजेंट पे, कहां पे लाई करेगा, टेंजेंट एट वर्टेक्स पे लाई करेगा, तो उसका लोकस क्या कहलाएगा, टेंजेंट एट वर्टेक्स लाई करेगा, ठीक है। और इसी फोकस का जो फिफ्थ प्रॉपर्टी है, इसी फोकस का अगर मैं इमेज निकालूं, इसी फोकस का क्या निकालूं मैं, अगर इमेज, इसी फोकस का अगर मैं इमेज निकालूं तो वो डायरेक्ट्रिक्स पे लाई करेगा। देखो कोई फोकस है ना, अगर फोकस का मैं कहीं पे परपेंड, देखो ऊपर समझाते हैं, मान लो कोई पॉइंट फोकस है, उसका अगर मैं फुट निकालूं तो वो डायरेक्ट्रिक्स टेंजेंट एट वर्टेक्स पे लाई करेगा, और इमेज निकालूं तो डायरेक्ट्रिक्स पे लाई करेगा, है ना। और डायरेक्ट्रिक्स और टेंजेंट एट वर्टेक्स हमेशा पैरेलल ही होता है, ठीक है ना। आ रही है बात समझ में? तो ये देखना आपको बहुत हेल्पफुल होगा। क्वेश्चन देता है मिरर इमेज निकालने वगैरह के लिए, फोकस का मिरर इमेज किसी टेंजेंट पे, तो वो 100% टेंजेंट एट वर्टेक्स पे लाई करेगा। तो पांचवा प्रॉपर्टी क्या है कि फोकस का इमेज किसी टेंजेंट के अबाउट हमेशा डायरेक्ट्रिक्स पे लाई करेगा, वो पांचवा प्रॉपर्टी है, पहले ये लिख लीजिए। देखो फिफ्थ प्रॉपर्टी क्या कहता है कि अगर मैं फोकस का इमेज निकालूं टेंजेंट के अबाउट, फोकस का इमेज निकालूं और टेंजेंट के अबाउट, तो वो मतलब टेंजेंट कोई स्ट्रेट लाइन होगा, इस टेंजेंट को मिरर बना दो, तो इस मिरर के अबाउट, इस टेंजेंट मिरर के अबाउट अगर मैं फोकस का इमेज निकालूं तो वो हमेशा डायरेक्ट्रिक्स पे लाई करेगा। और इसका फुट कहाँ पे लाई करता है, फुट देखो कहाँ पे लाई करता है, टेंजेंट एट वर्टेक्स पे लाई करता है। जो parabola के वर्टेक्स पे जो मैं टेंजेंट बनाता हूँ उसी को कहते हैं टेंजेंट एट वर्टेक्स। तो फुट टेंजेंट एट वर्टेक्स पे लाई करता है और इमेज कहाँ लाई करता है, डायरेक्ट्रिक्स पे लाई करता है, ठीक है। तो उसी को मैं यहाँ पे लिख दिया हूँ कि फोकस का इमेज अगर टेंजेंट को मिरर मानते हुए फाइंड आउट करेंगे तो वो इमेज 100% डायरेक्ट्रिक्स पे लाई करेगा, है ना। हिंदी में भी मैं लिख दिया हूँ ताकि आप समझ लो अच्छे से। तो इन सब इस प्रॉपर्टी का भी यूज़ करेंगे हम लोग, क्वेश्चंस में हेल्पफुल होता है। तो लिख लीजिए। अब देखिए सिक्स्थ प्रॉपर्टी हम लोग लास्ट क्लास में नहीं समझे थे, यहाँ पे समझेंगे। सिक्स प्रॉपर्टी क्या है, point of intersection of tangent है। उसके लिए मैं ट्रिक बताऊंगा और इस ट्रिक के लिए हम लोग गोवा चलेंगे, है ना। कर लो, बताता हूँ गोवा कैसे जाना है। देखो जो फिफ्थ, अ, सिक्स्थ प्रॉपर्टी है ना, ये हमारा ना पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन देता है दो टेंजेंट का। अगर मैं किसी भी parabola पे दो टेंजेंट बनाऊं, किसी भी parabola पे दो टेंजेंट बनाऊं और वो दो टेंजेंट आगे चलकर कहीं तो कट करेगा, तो जहाँ पे कट करेगा उस आर का जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है, मतलब, अ, आर का जो कोऑर्डिनेट है, मतलब पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ऑफ जो टेंजेंट होगा वो ये होगा, ठीक है। देखो इसको याद कर, ये लिख लीजिए, याद कैसे करेंगे समझाता हूं मैं। जी ओ ए गोवा से याद रखना है। कैसे देखो, जी का मतलब होगा यहाँ पे जियोमेट्रिक मीन, जियोमेट्रिक मीन, ठीक है। जी का क्या मतलब होगा, ज्योमेट्रिक मीन। और ए का मतलब होगा यहाँ पे, ए का मतलब होगा अरिथमेटिक मीन, अरिथमेटिक मीन, ठीक है। अभी देखो इसको तो बस बना लो, वीडियो को पॉज करके फिर समझाते हैं क्या है ये।
देखो P का और Q का कोऑर्डिनेट मुझे पता होगा जहां पे हम दो टेंजेंट बनाए हैं, वो टेंजेंट आगे चलकर जहां पे कट करेगा उसका कोऑर्डिनेट हम लोग इस गोवा ट्रिक से निकालेंगे, ठीक है, गोवा ट्रिक से। कैसे, देखो जी फॉर है ज्योमेट्रिक मीन, ओ फॉर कुछ नहीं है, बस ट्रिक बनाने के लिए ओ लिखा हूं मैं, ए फॉर है अरिथमेटिक मीन। जो आर का एक्स कोऑर्डिनेट होगा ना, जो आर का एक्स कोऑर्डिनेट होगा मतलब आर का एब्सिसा जो होगा वो P और Q के एक्स कोऑर्डिनेट का ज्योमेट्रिक मीन होगा। देखो अगर मान लो A B C geometric progression में है, जी पी में है, तो ये जो B होता है ना, ए सी का ज्योमेट्रिक मीन है। B क्या है, ए एंड सी का ज्योमेट्रिक मीन है। तो B जो फाइंड आउट होगा, B find out होगा अंडर रूट ए सी से। अच्छा, अब ये भी कैसे होगा समझा देता हूँ। देखो ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन का मतलब होता है नेक्स्ट अपॉन प्रीवियस, हमेशा एक सेम होना, रेशियो सेम होना, मतलब बी बाई ए जो होगा वही सी बाय बी होना चाहिए, ठीक है ना, तभी ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन में कहलाता है। जैसे मान लो मैं लिखा two comma four comma eight comma sixteen comma thirty two ऐसे चल रहा है। देखो रेशियो फोर बाय टू का रेशियो एट बाय फोर के इक्वल आ रहा है, फिर सिक्सटीन बाय एट के इक्वल आ रहा है। मतलब ये रेशियो अगला बटे पिछला, अगला बटे पिछला, ये रेशियो हमेशा अगर सेम आ जाएगा तो उसको कहते हैं ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन में होना। तो जो बीच कोई, कोई भी तीन नंबर लो, यहाँ पे अगर ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन में है तो जो बीच वाला होता है उसको कहते हैं इन तीनों का ज्योमेट्रिक मीन। तो अगर A B C geometric progression में होगा तो बी अगला बटे पिछला, मतलब B by A equal to अगला बटे पिछला, फिर सी बाई बी होगा। तो यहां से देखिए बी क्रॉस मल्टीप्लाई इधर बी स्क्वायर इक्वल टू क्या हो जाएगा, ए सी हो जाएगा। तो बी इक्वल टू क्या हो जाएगा, अंडर रूट ए सी हो जाएगा, है ना। तो B equal to under root A C हो गया। तो यहां पे देखो P और Q का एक्स कोऑर्डिनेट क्या है, P का एक्स कोऑर्डिनेट है ए टी स्क्वायर, है ना, ए टी वन स्क्वायर, और Q का एक्स कोऑर्डिनेट क्या है, ए टी टू स्क्वायर। इसका अगर मैं ज्योमेट्रिक मीन निकालूं तो दोनों को मल्टीप्लाई करके स्क्वायर रूट निकाल दो, दोनों का मल्टीप्लिकेशन स्क्वायर रूट के अंदर, इसको मल्टीप्लाई करूंगा तो क्या मिलेगा, A square T one square into T two square. तो ये ए बाहर आ जाएगा स्क्वायर रूट, फिर ये क्या होगा, T one into T two, यही होगा ना geometric mean, A T one T two. Geometric mean कैसे निकालते हैं, जैसे ए बी सी का ज्योमेट्रिक मीन निकालना है बी, तो बी इक्वल टू होगा अंडर रूट ए सी। कैसे होगा ये भी आप साइड में करके लिख लीजिएगा कैसे होगा। बी क्या है, ज्योमेट्रिक मीन है, जी डॉट एम लिख देता हूं मैं, ज्योमेट्रिक मीन लिख लेना यहाँ पे। जी, जी एम का क्या मतलब है, geometric mean, under root A C होता है। तो इन दोनों का अंडर रूट निकालोगे तो ए स्क्वायर होगा T one square T two square, और ए स्क्वायर से ए बाहर आ जाएगा, स्क्वायर रूट से टी वन बाहर आएगा, टी टू बाहर आएगा। तो देखो वही यहाँ पे एक्स कोऑर्डिनेट लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, A T one T two x coordinate. और जो वाई कोऑर्डिनेट होगा वो होगा अरिथमेटिक मीन। अब अरिथमेटिक प्रोग्रेशन क्या होता है ये भी समझा देता हूँ, मतलब डिफरेंस सेम होना, जैसे मान लो थ्री लिखा, फाइव लिखा, सेवन लिखा, नाइन लिखा, इलेवन लिखा, ये अरिथमेटिक प्रोग्रेशन में है। ये आप लोग टेंथ क्लास में भी पढ़े हुए हैं। देखो अगला माइनस पिछला, फाइव माइनस थ्री टू आ रहा है, सेवन माइनस फाइव टू आ रहा है, नाइन माइनस सेवन टू आ रहा है, तो ये अरिथमेटिक प्रोग्रेशन में है। तो ये बीच वाला क्या होगा इसका, फाइव क्या होगा, इनका क्या कहलाएगा, अरिथमेटिक मीन कहलाएगा। तो देखो five minus three equal to क्या होगा, सेवन माइनस फाइव के इक्वल होगा, है ना। तो फाइव को इधर ले लो, टू इंटू फाइव हो इक्वल टू क्या हो जाएगा, सेवन प्लस थ्री, तो फाइव इक्वल टू क्या होगा, seven plus three upon two होगा ना, वही फाइव है, seven plus three ten, ten upon two five. तो अगर तीन नंबर इसी में, अगर तीन नंबर, देखो इसको पहले लिख लीजिए, इसको पहले लिख लीजिए साइड में, ये फाइव फिगर बना लीजिए, फिर वहीं पे मैं अर्थमेटिक प्रोग्रेशन भी समझा देता हूँ, वहाँ पे लिख के समझा देता हूँ। देखो मान लो अगर ये ए बी सी अब ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन में ना होके अरिथमेटिक प्रोग्रेशन में होता, तो b minus A equal to अगला माइनस पिछला equal to C minus B. जैसे ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन में क्या होता है, रेशियो, अगला बटे पिछला रेशियो, और अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में क्या होता है, अगला माइनस पिछला, मतलब एक कदम आगे माइनस एक कदम पीछे, सेम होना चाहिए ये डिफरेंस। तो ये बी इधर आ जाएगा तो टू बी हो जाएगा, ए उधर चला जाएगा तो ए प्लस सी हो जाएगा, तो बी की वैल्यू क्या होगी, A plus C by two, है ना। तो जो वाई कोऑर्डिनेट होगा वो क्या होगा, पी और क्यू के वाई कोऑर्डिनेट का अर्थमेटिक मीन होगा। तो जरा इनका पी और क्यू का क्या है अर्थमेटिक मीन, मतलब ए, ए मान लो ये है, सी मान लो ये है, तो इनको ऐड करो, two A T one plus two A T two upon two, two A common आ गया, T one plus T two upon two, ये कट गया, तो A into T one plus T two लिखा हुआ है ना। तो यहाँ से हम इसको क्या लिख सकते हैं, आ रही है बात समझ में? तो इसको भी आप लिख लीजिए ज़रा, ये, ये क्या है अपना अरिथमेटिक मीन है, ये क्या है ए डॉट एम लिख लो इसको, ये क्या है अपना अरिथमेटिक मीन है। अब देखो मैं इसका मतलब लिख देता हूँ यहाँ पे, इसका मतलब क्या है उसको भी पहले लिख लीजिए, फिर इसका मतलब भी लिख देता हूँ। तो जी फॉर क्या है ज्योमेट्रिक मीन, ए फॉर क्या अरिथमेटिक मीन, ज्योमेट्रिक मीन मतलब एक्स कोऑर्डिनेट आएगा यहाँ से, और ए फॉर अरिथमेटिक मीन से वाई कोऑर्डिनेट आएगा। किसका x coordinate, point of intersection का। किसके पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन का, तो दो टेंजेंट के पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन का, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं जी लिखूं geometric mean of x coordinate of P and Q, और ए का मतलब क्या है arithmetic mean of y coordinate of P और क्यू, ठीक है। तो जो एक्स कोऑर्डिनेट आएगा ज्योमेट्रिक मीन से, वाई कोऑर्डिनेट आएगा अरिथमेटिक मीन से। पी और क्यू क्या है, पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट है टेंजेंट्स के, दो जो दो टेंजेंट बनाए, पी है टी वन का पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट और क्यू क्या है टी टू का पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट। तो बच्चों यही था हमारा properties of tangent on the parabola, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब हम लोग क्वेश्चन करेंगे parabola पे, तो इसको पहले लिख लीजिए पूरा।
तो चलो अब क्वेश्चन करना स्टार्ट करते हैं। parabola के टेंजेंट्स पे अभी तक जितना भी पढ़े हुए हैं ना, अब सब पे क्वेश्चन ही करना है, ठीक है। अभी क्वेश्चन कर लेंगे काफ़ी सारा, फिर नॉर्मल पढ़ेंगे parabola का। तो पहला क्वेश्चन है, देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, find the point of contact Q and R of a tangent from the point this. From the point मतलब इस पॉइंट से हम जो दो, देखो किसी भी एक पॉइंट से ना टेंजेंट पे मैक्सिमम दो, किसी भी parabola पे मैक्सिमम दो टेंजेंट बनाया जा सकता है, ठीक है। तो किसी फ्रॉम द पॉइंट, अगर आपको देखो कभी कभी क्या, पहले एक बार क्वेश्चन पढ़ लेते हैं फिर डिस्कस करते हैं। Find the point of contact Q and R of a tangent from the point this on the parabola this. देखो मैं भी जब स्टूडेंट था, जब ये क्वेश्चन मान लो इस टाइप का आता था, तो मुझे क्या लगता था कि जैसे ये parabola दिया हुआ है ना, तो इस पैरा, ये parabola कुछ ऐसा बनेगा, तो इस parabola के पॉइंट पी पे, ये जो पॉइंट पी टू और थ्री इस पे टेंजेंट बना है। अब देखो ये यहाँ, इसका मतलब ये नहीं है कि पी पे टेंजेंट बना है, इसका मतलब है फ्रॉम द पॉइंट, ये पॉइंट parabola पे नहीं है। अब आप कहोगे सर आप क्या कैसे कह सकते हैं parabola पे नहीं है, तो ये पॉइंट आप parabola में रख के देख लो, parabola के इक्वेशन में अगर ये पॉइंट parabola के इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा तो होगा उस पर। तो देखो थ्री रखो यहाँ पे, ये नाइन हो जाएगा, फोर टू ज़ा एट हो जाएगा, सेटिस्फाई नहीं कर रहा है, तो ये पॉइंट parabola पे नहीं है, इसका मतलब ये पॉइंट कहीं बाहर है। देखो अब समझते हैं इस क्वेश्चन को। ये parabola है, मान लो y square equal to four x, मान मत लो <laughs> दिया हुआ ही है parabola, ठीक है। और इस parabola के किसी पॉइंट पी से मान लो एक पॉइंट, अ, पी है टू कॉमा थ्री। देखो यहाँ पे ना y और एक्सिस और एक्स बनाने का जरूरत था, था नहीं, तो मैं नहीं बना रहा हूँ। तो दो टेंजेंट मान लो बना दिए इस parabola से, इस पॉइंट से मान लो मैंने क्या किया, दो टेंजेंट बना दिया, ओके। अरे यार एक मिनट, पहले टेंजेंट ही बना देते हैं। ये हुआ ड्राइंग, ठीक है। <laughs> तो एक टेंजेंट बना दिए और एक मान लो यहाँ पे दूसरा टेंजेंट बना दो, ठीक है। तो ये parabola हो गया। अब इस parabola से दो टेंजेंट बना, एक मान लो क्यू पे टच किया और एक मान लीजिए आर पे टच किया। तो हम लोग को जानते हो क्या पूछ रहा है यहाँ पे, क्यू और आर पूछ रहा है। Find the point of contact Q and R of tangents, of tangents from the point P. इस पॉइंट पी से जो दो टेंजेंट्स ड्रॉ किए, वो जो parabola को क्यू और आर पे टच किया तो वो पॉइंट पूछ रहा है। तो बच्चों अभी हम ना एक लास्ट प्रॉपर्टी पढ़े हैं क्यू, कि क्यू और आर अगर पता होता है तो देखो, तो यहाँ पे जो हम लोग लास्ट प्रॉपर्टी पढ़े थे ना, प्रॉपर्टी नंबर सिक्स, वही वाला कंसेप्ट यहाँ पे अप्लाई होगा। क्या कि अगर, अच्छा हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे ना, इस parabola का इक्वेशन में ना हम ए निकाल लेते हैं। ए निकालने तो आप लोग को सिखाया हुआ हूँ। ये y square equal to four x जैसा दिख रहा है, कंपेयर कर दो, four a equal to four हो जाएगा तो ए की वैल्यू यहाँ से वन आ जाएगी, आ जाएगी ना। तो ये वाला पॉइंट को आप पैरामीट्रिक कोऑर्डिनेट मान सकते हो ना, ए टी वन स्क्वायर है ना, ए तो वन है तो इसको टी वन स्क्वायर लिख दूँ, और क्या होता है two A T, two A T होता है तो ए की वैल्यू तो क्या है वन है, तो यहाँ पे लिख सकते हैं टू टी वन। ये वाला parabola क्या हो जाएगा T two square comma two T two, है ना, एक पैरामीटर टी वन मान लिए और एक पैरामीटर टी टू मान लिए। सुनो अब, इन दोनों का गोवा ज्योमेट्रिक मीन टू होगा और इन दोनों का अरिथमेटिक मीन क्या होगा थ्री होगा। तो सुनिएगा, तो ये जो टू होगा इन दोनों का ज्योमेट्रिक मीन, और ज्योमेट्रिक मीन क्या होता है उस नंबर को मल्टीप्लाई कर दो जो भी है और उसका स्क्वायर रूट निकाल दो, तो टू इक्वल टू क्या होगा T one into T two, है ना, ये पहला रिलेशन बन गया। दूसरा कह रहा है इन दोनों का अरिथमेटिक मीन, तो दोनों को ऐड कर देते हैं और टू से डिवाइड कर देते हैं। देखो अगर कोई, जैसे मैं तुम्हें बोल दूं कि फोर और फाइव का मुझे अरिथमेटिक मीन बताओ, तो four plus five upon two निकाल दो। ए प्लस ए और बी का अरिथमेटिक मीन क्या होगा, ए और बी का arithmetic mean A plus B upon two कर दो, बस वही है। इन दोनों का अरिथमेटिक मीन थ्री होगा, होगा ना, गो आ ज्योमेट्रिक मीन एक्स कोऑर्डिनेट देगा और अरिथमेटिक मीन वाई कोऑर्डिनेट देगा, अपॉन टू इक्वल टू थ्री होगा। कॉमन ले लिए, टू को कॉमन लेके काट दिए तो T one plus T two equal to three हो गई, हो गई ना। अच्छा अब देखते हैं यहाँ से अगर मैं T two equal to two by T one कर दूँ क्या, उसको अब मैं इसमें रख देता हूँ टी टू को, तो ये T one plus two by T one equal to three, T one square plus plus three, L C M लेंगे ना तो यहाँ आ जाएगा three T one plus two equal to zero. अब यहाँ पे मिडिल टर्म स्प्लिट करो और टी वन की वैल्यू निकालो, ठीक है। तो उसको मैं उधर रफ करता हूँ और वहाँ पे निकालता हूँ। तो देखिए T one square minus three T one plus two equal to zero है, तो यहाँ पे मिडिल टर्म स्प्लिट किए, minus two T one minus T one plus two equal to zero, solve किए तो टी वन की वैल्यू दो वैल्यू आई। यहाँ से दिख ही रहा था टी वन क्वाड्रेटिक में है तो टी वन की दो वैल्यू आएगी, एक वैल्यू आ गई वन और एक वैल्यू आ गई टू, ठीक है ना, टी वन की दो वैल्यू आ गई है। तो देखो बच्चों टी वन की दो वैल्यू आ गई, टी वन की वैल्यू वन आई और टी वन की वैल्यू टू आई। तो टी टू इक्वल टू क्या है, देखो टी टू इक्वल टू क्या है, टू अपॉन टी वन, तो T two equal to two upon T one रखें। अब हम टी टू की वैल्यू निकालते हैं, टी वन अगर वन होगा तो टी टू की वैल्यू क्या होगी, टू अपॉन टी वन की जगह पे वन रख देंगे, टू आ गया। और टी वन अगर टू होगा तो टी टू की वैल्यू क्या होगा, टू अपॉन टी वन, तो टी वन की जगह पे यहाँ पे टू रख दिए वन। तो क्या समझे यहाँ से, अगर टी वन की वैल्यू वन आ रही है तो टी टू की वैल्यू क्या आ रही है, टू आ रही है। और अगर टी वन की वैल्यू टू आ रही है तो टी टू की वैल्यू क्या आ रही है, वन आ रही है। आ गई बात समझ में? तो अब अपने को निकालना क्या था, ये कोऑर्डिनेट निकालना था, है ना, पी और क्यू। बस अब तो सिंपल है, अब बस फॉर्मूला यहाँ पे रख देना है इसमें। तो देखो क्यू का कोऑर्डिनेट, क्यू का कोऑर्डिनेट क्या है, T one square comma two T one. तो अगर मैं अभी मैं टी वन यूज़ करता हूँ बच्चों, अगर मैं टी वन वन यूज़ करता हूँ यहाँ पे, तो क्यू का कोऑर्डिनेट हो जाएगा वन कॉमा टू, है ना। और अगर मैं, अगर मैं टी वन की वैल्यू यहाँ पे टी वन की वैल्यू अगर मैं यहीं पर अगर मैं टी वन की वैल्यू टू यूज़ कर लूँ तो टी टू का स्क्वायर क्या हो जाएगा, यहाँ पे क्यू का कोऑर्डिनेट फोर और यहाँ पे टी वन टू रखेंगे तो फोर, तो फोर कॉमा फोर आया समझ में। तो यहाँ से क्यू का कोऑर्डिनेट आपका वन कॉमा टू भी हो सकता है या फोर कॉमा फोर भी हो सकता है। अब हम लोग ना आ, आ, पी क्यू निकल गया, अब आर निकालते हैं। आर का कोऑर्डिनेट क्या है, T two square comma two T two. तो टी टू की भी दो वैल्यू है, टी टू की वैल्यू क्या है टू और वन। तो अब अगर हम टी टू की वैल्यू क्या रख देते हैं, टू रख देते हैं, तो आर क्या आ जाएगा, टू रखो यहाँ पे फोर कॉमा फोर आ गया ना। और अगर आप टी टू की वैल्यू यहाँ पे वन रखोगे तो वन रखोगे तो वन का स्क्वायर वन और टू इंटू वन, तो कोऑर्डिनेट क्या आ गया वन कॉमा टू या फोर फोर। तो देखो यहाँ पे क्यू का कोऑर्डिनेट जो है और क्यू का कोऑर्डिनेट वन कॉमा टू आया और फोर कॉमा फोर आया, आर का कोऑर्डिनेट भी वन कॉमा टू आया और फोर कॉमा फोर आया। तो अगर मैं क्यू को वन कॉमा टू बोलूँगा उस समय मैं आर को ना फोर कॉमा फोर बोलूँगा, ठीक है। या जब मैं क्यू को फोर कॉमा फोर बोलूँगा या जब ये फोर कॉमा फोर होगा, मतलब वाई कोऑर्डिनेट फोर और एक्स कोऑर्डिनेट भी फोर होगा, तो आर उस केस में क्या होगा, आर उस केस में क्या होगा, वन कॉमा टू होगा। ऐसा कभी नहीं होगा कि क्यू भी फोर फोर ले लीजिए सर और आर भी फोर फोर ले लीजिए, तो इसका भी कोऑर्डिनेट फोर फोर, इसका भी कोऑर्डिनेट फोर फोर, दो अलग अलग पॉइंट का सेम कोऑर्डिनेट कैसे होगा। तो जब क्यू का कोऑर्डिनेट ये होगा तो आर का कोऑर्डिनेट ये होगा, जब क्यू का कोऑर्डिनेट ये होगा तो आर का कोऑर्डिनेट ये होगा, है ना। हो सकता है आर ऊपर होगा क्यू नीचे होगा, तो मतलब सौ बात की एक बात, जो अपना रिक्वायर्ड सो रिक्वायर्ड कोऑर्डिनेट्स जो आए हैं उसको हम कह सकते हैं क्यू का वैल्यू आप वन कॉमा टू रख दो एंड are का वैल्यू फोर कॉमा फोर रख दो, ठीक है ना। वो ऑप्शन में देख लेंगे कैसे क्या दिया हुआ है, ठीक है। ऐसा भी कर सकते थे रिक्वायर्ड कोऑर्डिनेट क्यू का वैल्यू फोर कॉमा फोर और आर का वैल्यू वन कॉमा टू, ठीक है, बस अलग अलग आएगा। आया समझ में? तो देखो अब हम लोग यहाँ पे प्रॉपर्टी नंबर सिक्स का कितना यूज हुआ। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, ये लिख लीजिए। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है ये।
क्वेश्चन में कह रहा है the parabola y square equal to four x. देखो कोई parabola होगा y square equal to four x, ये एक parabola है, and the circle having its centre, एक कोई सर्कल है जिसका सेंटर दिया हुआ है सिक्स कॉमा फाइव, ठीक है, okay, intersect at right angle. Circle का रेडियस नहीं दिया हुआ है तो हम लोग इक्वेशन फाइंड आउट नहीं कर सकते हैं, बट इतना पता है कोई एक सर्कल है जिसका सेंटर क्या है सिक्स कॉमा फाइव है, intersect at right angle. Then find possible points of intersection of these curves. मतलब ये parabola और सर्कल एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहा है, तो इस parabola और इस सर्कल का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालना है, ठीक है। जो इंटरसेक्ट कर रहा है वो राइट एंगल पे इंटरसेक्ट कर रहा है। तो सुनो, जैसे मान लो दो स्ट्रेट लाइन में बोलूँ एक दूसरे पे परपेंडिकुलर है तो आपके मन में कुछ ऐसा फिगर आएगा, हाँ सर परपेंडिकुलर है, या फिर कह सकते हो सर ये, ये देखो ये परपेंडिकुलर है। लेकिन जब भी मैं बोलूँ दो कर्व एक दूसरे पे परपेंडिकुलर है, जब भी मैं बोलूँ दो कर्व एक दूसरे पे परपेंडिकुलर है, तो उसका मतलब ये होता है कोई भी दो कर्व हो, ठीक है ना, कोई भी मान लो ये एक कर्व है, ठीक है, और ये मान लो एक कर्व है, मैं बोलूँ ये दोनों एक दूसरे पे राइट एंगल पे है, तो ये तब होगा जब देखो जहाँ पे भी पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है ना, ये मान लो कर्व वन है, ये मान लो कर्व टू है, तो कर्व वन के पे एक टेंजेंट बना दो। कहाँ पे टेंजेंट बनाएंगे तो पॉइंट ऑफ इंटर, अच्छा रुको ऐसा नहीं बना, दूसरा बनाते हैं। मान लीजिए एक कर्व ये है और एक कर्व ये है, ठीक है, ये मान लीजिए कर्व वन है और ये कर्व टू है, और अगर मैं बोलूँ ये दोनों कर्व राइट एंगल पे है, तो दो कर्व राइट एंगल पे होने का मतलब होता है कि जहाँ पे भी वो इंटरसेक्ट करता है वहाँ पे उनके टेंजेंट बना दो। देखो ये कर्व टू का टेंजेंट है तो इसको टी टू बोल दो, ये कर्व वन का टेंजेंट बना दो, इसको टी वन बोल दो। तो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन पे उनके टेंजेंट्स 90 डिग्री पे होने चाहिए, उनके टेंजेंट आपस में क्या होने चाहिए, परपेंडिकुलर होना चाहिए। तो कभी भी दो कर्व, अगर कोई भी दो कर्व एक दूसरे पे क्या है राइट एंगल पे है, तो इसका मतलब है कि उन दोनों कर्व के पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन पे जो भी दो टेंजेंट बनाएंगे उन कर्व के वो टेंजेंट आपस में राइट एंगल पे है, ठीक है ना। इसका मतलब ये होता है, मतलब कोई भी मैं दो कर्व बना दूं, यूं टाइप का दो कर्व बना दूं, ये कर्व वन है ये कर्व टू है, अगर मैं बोलूँ ये राइट एंगल पे है तो इसका मतलब ये होता है कि जहाँ पे भी वो कर्व इंटरसेक्ट किया है वहाँ पर उनके टेंजेंट बनाइए पहले। ये कर्व वन का टेंजेंट हो गया ये मान लो, और ऐसे मान लो फॉर एग्जांपल, अ, ऐसे ये कर्व टू का टेंजेंट जा रहा है, ठीक है ना। तो ये टेंजेंट आपस में परपेंडिकुलर होता है। तो अगर मैं बोलूँ कि किसी भी दो कर्व का टेंजेंट्स, वो मान लो कोई भी दो कर्व है जहाँ पे वो दोनों कर्व एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहा है, उस पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन पे उन, उस कर्व के अगर टेंजेंट्स परपेंडिकुलर हैं तो वो कर्व भी परपेंडिकुलर होता है। मतलब अगर कोई भी दो कर्व एक दूसरे पे परपेंडिकुलर है का मतलब ये होता है कि वो दोनों कर्व जहाँ पे इंटरसेक्ट कर रहा है उस पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन पे उनके रिस्पेक्टिव टेंजेंट, मतलब उन कर्व के टेंजेंट आपस में परपेंडिकुलर है। तो इसी कंसेप्ट का मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा। आई बात समझ में? तो देखिए मैंने एक सर parabola बनाया। parabola क्या दिया हुआ है, y square equal to four x. ये parabola बना दिया y square equal to four x, इसमें ए का वैल्यू वन है, दिख रहा है, मैं लिख के रख लिया। तो देखो, तो parabola पे जो हम टेन, देखो ये parabola है, parabola पे देखो ये टेंजेंट है, ये parabola है ना, ये देखो parabola है, दो कर्व है, कंफ्यूज हो सकते हो, इसलिए धीरे धीरे कर रहे हैं हम लोग। ये parabola है, parabola पे देखो टेंजेंट है, तो parabola पे जो टेंजेंट है उस टेंजेंट को मैं टीपी नाम दे दिया ताकि आप कंफ्यूज ना हो, TP for tangent on the parabola. और ये जो सर्कल है, इस सर्कल पे जो टेंजेंट है इसका नाम मैं टीसी दे दिया, टेंजेंट ऑन द सर्कल, ठीक है। तो क्वेश्चन में कह रहा है कि ये दोनों एक दूसरे को राइट एंगल पे कट कर रहा है, मतलब parabola और सर्कल एक दूसरे को राइट एंगल पे कट कर रहा है। उसका मतलब ये होता है कि पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन पे जो भी, जो भी मैं दो टेंजेंट बनाऊं उनके, वो टेंजेंट भी आपस में 90 डिग्री पे होंगे, ठीक है। आ गई बात समझ में? तो इस, अब देखो, तो सुनना ध्यान से, अगर मैं सिंपल देखो, अगर मैं सर्कल चैप्टर में चलता हूँ, सर्कल पे मैं एक नॉर्मल बनाने बोलूँ तो सर्कल पे नॉर्मल कब बनेगा, जब उस पर मान लो सर्कल, कोई सर्कल है मान लो दिया हुआ, और मैं तुमको बोलूँगा कि सर्कल के इस पर्टिकुलर पॉइंट पे एक नॉर्मल बनाओ, तो उस पर्टिकुलर पॉइंट पी पे आपको एक टेंजेंट बनाना पड़ेगा तभी नॉर्मल बनेगा। आ रही है बात समझ में? या किसी भी कर्व के पे अगर मुझे नॉर्मल बनाना है, जैसे मान लो यहाँ पे मुझे नॉर्मल बनाना है, तो इस पे पहले एक टेंजेंट ड्रॉ करना पड़ेगा, तभी उस टेंजेंट पे एक परपेंडिकुलर लाइन बना दो, तो ये परपेंडिकुलर लाइन इस कर्व का नॉर्मल कहलाएगा और ये टेंजेंट कहलाएगा। आई बात समझ में? और हम जानते हैं सर्कल का नॉर्मल सर्कल के सेंटर से पास करता है, हमेशा सर्कल का नॉर्मल सर्कल के सेंटर से पास करता है। तो देखिएगा ध्यान से, ये जो टीपी है ये क्या है, टेंजेंट ऑन द parabola है। ये टीसी क्या है, टेंजेंट ऑन सर्कल है। तो सर्कल के टेंजेंट पे जो भी लाइन परपेंडिकुलर होता है, मतलब ये देखो ये राइट एंगल पे होगा ना, तो ये जो टीपी है टेंजेंट ऑन द parabola है, ये सर्कल के टेंजेंट पे क्या है, परपेंडिकुलर है। क्यों है? क्योंकि कह ही रहा है कि ये दोनों कर्व एक दूसरे पे परपेंडिकुलर है। अगर दोनों कर्व एक दूसरे पे परपेंडिकुलर है तो उनके tangents on the point of intersection, जो टेंजेंट बनाएंगे वो भी एक दूसरे पे परपेंडिकुलर होगा, तो परपेंडिकुलर होगा। तो हम कह सकते हैं क्या कि ये टेंजेंट ऑन द parabola जो है, parabola पे जो टेंजेंट है वो सर्कल के लिए नॉर्मल का काम कर रहा है, वो सर्कल के लिए नॉर्मल हम लिख सकते हैं एनसी है, ये नॉर्मल ऑन द सर्कल है। और अगर ये एनसी है नॉर्मल ऑन द सर्कल है तो 100% ये सर्कल के सेंटर से पास करेगा। सेंटर क्या दिया हुआ है, सिक्स कॉमा फाइव से पास करेगा। आई बात समझ में यहाँ तक, है ना? रुको ये रफ कर लेता हूँ इसको मैं।
अब देखो ये हम हमको अपने को निकालना क्या, find the possible point of intersection ना। हाँ, ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन मतलब ये सर्कल पे भी जो पॉइंट होगा लाई करेगा, parabola पे भी। तो parabola पे भी देखो कभी भी कोई पॉइंट लेट करना हो ना तो ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश किया करो, अ, पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट लेट करना, ठीक है ना। तो पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट इस parabola पे क्या होगा, A T square comma two A T होगा ना। तो ए की वैल्यू तो वन है, तो हम लिख सकते हैं क्या, T square comma two A T, तो टू टी पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट मान लिए। अब सुनो, ये टेंजेंट ऑन द parabola जो है, ये टेंजेंट ऑन द parabola, इसका इक्वेशन क्या हो सकता है, हम लोग पढ़े हैं क्या, tangent on the parabola y square equal to four a x के लिए पैरामेट्रिक टेंजेंट क्या, क्या होता है, पैरामेट्रिक फॉर्म क्या होता है टेंजेंट का, बताओ। Y t equal to x plus a t square होता है ना बच्चों। अब जितना भी वीडियो हम लोग पहले से पढ़े हुए हैं, पहले हम लोग सवाल एकदम नहीं किए थे, बस पढ़े जा रहे थे। अब पूरा रिवाइज करके आओ, क्योंकि अब हर क्लास में आप क्वेश्चन ही अधिकतर करने वाले हैं, बहुत कम पढ़ेंगे थ्योरी, अब थ्योरी कम ही बचा है, सिर्फ क्वेश्चन करेंगे। जब तक क्वेश्चन नहीं करोगे थ्योरी समझ में नहीं आएगा, कंसेप्ट क्लियर नहीं होगा। तो पुराना सब रिवाइज करके आया करो अब क्लास में, ठीक है ना, तभी वीडियो देखा करो। तो ये टेंजेंट ऑन द parabola का इक्वेशन ये होगा। अब सुनो, देखो ये जो टेंजेंट ऑन द parabola है ये एनसी का काम कर रहा है क्या, मतलब नॉर्मल ऑन सर्कल का काम करेगा क्या? क्यों करेगा? क्योंकि ये जो टेंजेंट ऑन द parabola है ये टेंजेंट ऑन सर्कल पे परपेंडिकुलर है, और अगर किसी सर्कल पे के टेंजेंट पे, किसी भी सर्कल के टेंजेंट पे अगर एक लाइन परपेंडिकुलर है तो वो लाइन नॉर्मल का काम करता है सर्कल के लिए, और सर्कल का नॉर्मल उसके सेंटर से पास करता है। तो हम कह सकते हैं कि ये जो लाइन हम बनाए y t equal to y t equal to x plus a t square, ये सर्कल के सेंटर से जाएगा। तो क्या ये पॉइंट इसको सेटिस्फाई करेगा? बिल्कुल करेगा। तो वाई टी इक्वल टू क्या हो गया, x plus a t square. हम लिखेंगे as, as tangent on parabola, parabola will be normal on circle, normal on circle, circle पे नॉर्मल होगा, and, uh, normal on circle, normal on circle will pass through, will pass through, कहाँ से पास करेगा, will pass through centre of circle, है ना। तो सो, तो सो हम कह सकते हैं ये वाला point, so centre will satisfy, so centre six comma five, क्या कहेंगे, so centre six comma five will satisfy, will satisfy equation of tangent on parabola. देखो एग्जाम में तो ये तो मैं समझाने के लिए लिख रहा हूँ ना, jee mains में तो ये सब कंसेप्ट मन में सोचना है ना, मैं आपको इसलिए लिख दिया हूँ कि बाद में आप रिवाइज करो तो समझ जाओ। तो centre six comma five will satisfy tangent of parabola करेगा ना इक्वेशन ऑफ टेंजेंट। तो यहाँ तक लिखिए पहले।
तो देखो सेटिस्फाई करेगा तो सिक्स कॉमा फाइव है सेंटर, वो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा तो फाइव के वाई के जगह पे फाइव और एक्स की जगह पे क्या जाएगा, सिक्स जाएगा, तो five t equal to six plus a t square. A का वैल्यू तो वन है ना, ए का वैल्यू तो वन है, तो आप यहाँ पे वन रख लीजिए, ये हो जाएगा। ये इक्वेशन क्या होगा, y t equal to x plus t square, तो y five t equal to x plus t square. तो अपने पास क्या आ गया, t square minus five t plus six equal to zero. अब ये मिडिल टर्म स्प्लिट्स करो और टी का वैल्यू निकालो, टी का वैल्यू जैसे ही आ जाएगा उसको हम यहाँ रख देंगे, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आ जाएगा। कीजिए तो स्प्लिट कर दें, t square minus three t minus two t plus six equal to zero, t common आ गया, t minus three minus two common आ गया, t minus three equal to zero, तो टी माइनस टू एक फैक्टर होगा, टी माइनस थ्री एक फैक्टर होगा, तो टी की दो वैल्यू आ गई, टू कॉमा थ्री आ गई, टी की क्या आ गई, दो वैल्यू आ गई। तो हम कह सकते हैं, तो देखो दो वैल्यू इसलिए आ रहा है तो हो सकता है वो यहाँ पे भी तो कट करेगा, तो दो कोऑर्डिनेट आएगा, है ना। तो पहले लिख लीजिए यहाँ पे। तो देखिए बच्चों, अगर t का वैल्यू हम टू रखेंगे, t का वैल्यू अगर टू रखोगे तो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन टू का स्क्वायर फोर और टू टू जा फोर, फोर फोर आएगा, और t का वैल्यू अगर थ्री रखोगे तो नाइन कॉमा सिक्स आएगा। तो दो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन का आंसर इसलिए आ रहा है क्योंकि ये दोनों कर्व एक दूसरे को दो बार कट करेगा। अगर इसको आप लोग फोर कॉमा फोर मानोगे तो इसको क्या मानना पड़ेगा, नाइन कॉमा सिक्स मानना पड़ेगा, और उसको अगर नाइन कॉमा सिक्स मानोगे तो नीचे वाले को फोर कॉमा फोर मानना पड़ेगा। अब सुनो, स्टार्टिंग में आप लोग कहते हैं कि सर इसको भी तो हम लोग टी वन टी टू लेके करते, कोई ज़रूरत नहीं था, एक ही पॉइंट को लेते वहाँ से टेंजेंट बना लिए और सॉल्व कर लिए, टी की दो वैल्यू आई, एक ऊपर वाली कोऑर्डिनेट हो गई, एक नीचे वाली कोऑर्डिनेट हो गई। तो आज के लिए इतना ही, अब नेक्स्ट अगले क्लास में करेंगे। Okay, bye, have a nice day.